हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग B pharm first semester 2019 and 20 का पेपर देखने वाले हैं और आज का जो सब्जेक्ट है वह है Pharmaceutics फर्स्ट। ठीक है, तो आज का जो भी पीडीएफ का लेक्चर है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और पीडीएफ जो है वो Password प्रोटेक्टेड है, तो आपको यहाँ पे Password देखने को मिल रहा होगा। तो आपको 6 Digit Password कलेक्ट करना है जो कि आपको वीडियो में ही मिलेगा। तो उस Password को आपको यूज़ करना है पीडीएफ को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं सेक्शन ए की तरफ और सेक्शन ए में जो भी क्वेश्चन पूछा गया है उसे हम लोग डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो सेक्शन ए में जो पहला क्वेश्चन है वह है डिफाइन प्रिस्क्रिप्शन। ठीक है, तो यहाँ पे आपको प्रिस्क्रिप्शन के बारे में बताना है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। आप इस क्वेश्चन को 10 मार्क्स के बेसिस पे तैयार करके जाए, क्योंकि यहाँ पे 10 नंबर में भी कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे प्रिस्क्रिप्शन के बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, in which year dose of most recent edition of Indian pharmacopoeia has been published. ठीक है, तो यहाँ पे आपको यहाँ पे इस बेसिस पे नहीं लिखना है जो यहाँ पे लिखा गया है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको इस बेसिस पे देना है कि आप किस ईयर में क्वेश्चन कर रहे हैं। तो आप जिस भी ईयर में क्वेश्चन ये कर रहे हैं उस बेसिस पे आपको यहाँ पे बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे उन्नीस बीस का पेपर है, तो अठारह में पब्लिश हुआ था, जो फार्माकोपिया था वो पब्लिश हुआ था। ठीक है, और जो भी यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, how many volume does is latest edition content. ठीक है, तो जितना वॉल्यूम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा उतना आपको यहाँ पे लिखना है। ठीक है, ये वॉल्यूम चेंज हो सकता है on the basis of year by year. ठीक है, तो अभी फ़िलहाल तो 4 वॉल्यूम आता है और जो कि 2018 में पब्लिश किया गया था। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है who is considered as the father of pharmacy education in India. ठीक है, तो यहाँ पे जो भी फादर ऑफ फार्मेसी एजुकेशन में बताना है कि वो कौन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है when a solution can be term an isotonic. ठीक है, तो इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि ऐसा क्या कंडीशन होता है जिससे कि जो सॉल्यूशन है आइसोटोनिक में जाता है। ठीक है, उसे आइसोटोनिक कहा जाता है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि कौन सी कंडीशन है जिसके चलते आ, कोई भी सॉल्यूशन आइसोटोनिक होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है name one anti microbial preservative. ठीक है, तो आपको यहाँ पे एंटी माइक्रोबियल एक प्रिजर्वेटिव के बारे में बताना है। ठीक है, जो कि यहाँ पे काफ़ी सारे आपको देखने को मिल रहा होगा। ठीक है, लेकिन आपको एक ही बताना है। ठीक है, antioxidant used in liquid dosage form, और यहाँ पे एंटीऑक्सीडेंट के बारे में भी बताना है लिक्विड डोजेस फॉर्म के लिए। ठीक है, तो यहाँ से आपको एटलीस्ट 2-3 याद रख कर लीजिए। ठीक है, एग्जाम में 1-2 पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है what do you means by term self preservate. तो यहाँ पे एक टर्म्स है सेल्फ प्रिजर्वेशन, उसके बारे में आपको बताना है। Give two example of self preservating dosage form. ठीक है, तो यहाँ पे सेल्फ प्रिजर्वेटिंग डोजेस फॉर्म है उसका एग्जाम्पल आपको बताना है जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है वह है define suspension with an example. ठीक है, तो आपको यहाँ पे सबसे पहले सस्पेंशन के बारे में बताना है। ठीक है, और एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे आपको एग्जाम्पल देखने को मिल रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है डिफाइन सपोजिटरी विथ एग्जाम्पल, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सपोजिटरी के बारे में बताना है और आपको यहाँ पे एग्जाम्पल भी बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे व्हाट इज थेरेपेटिक इनकम्पेबिलिटी, ठीक है। तो यहाँ पे थेरेपेटिक इनकम्पेबिलिटी के बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है give example of two ointment basis, ठीक है। तो यहाँ पे दो ऑइंटमेंट बेसिस के बारे में आपको बताना है जो कि यहाँ पे अभी आप देख रहे होंगे कि बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है जो कि सेक्शन बी का है, ठीक है। तो सेक्शन बी में पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है write in detail notes on history of pharmacy in India, ठीक है। तो आपको history of pharmacy in India के बारे में बताना है, ठीक है। ये क्वेश्चन पिछले साल भी रिपीट हुआ था, तो यहाँ पे देखेंगे कि क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको यहाँ पे डिटेल में लिखना है क्योंकि 10 मार्क्स कंटेन करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है डिफाइन इमल्सन, ठीक है। तो यहाँ पे इमल्सन के बारे में आपको बताना है। Discuss their method of preparation, solubility, problems and method to overcome the problem, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले प्रिपरेशन, सॉल्युबिलिटी और प्रॉब्लम्स के बारे में बताना है और उसका क्या मेथड है उस प्रॉब्लम को हल करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे क्लासिफिकेशन, इमल्सिफिकेशन का टाइप और यहाँ पे जो मेथड है, मेथड ऑफ प्रिपरेशन, ठीक है। और थोड़ा नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे major points consider to drug formation, ठीक है। यहाँ पे फॉर्मुलेशन के बारे में बताया गया, इमल्सिफिकेशन का फॉर्मुलेशन के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे discuss the mechanism and factor influencing dermal penetration of drug, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मैकेनिज्म और फैक्टर बताना है जिससे इन्फ्लुएंस होता है डर्मल पेनिट्रेशन ऑफ ड्रग्स, ठीक है। जो भी डर्मल्स लेयर में आप ड्रग्स पेनिट्रेट करते हैं उसमें क्या क्या ऐसे फैक्टर होते हैं जिससे ड्रग्स का एफिशिएंसी कम हो जाते हैं या फिर कोई प्रॉब्लम आती है, उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। यहाँ पे काफ़ी डिटेल में बताया गया है क्योंकि ये क्वेश्चन है वो आपको 10 नंबर में पूछा गया है, इसलिए आपको डिटेल में बताना है। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है सेक्शन सी का। तो सेक्शन सी में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है वह है write a short notes on parts of prescription, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रिस्क्रिप्शन के बारे में डिटेल में लिखना है, ठीक है। पहले तो आपको पार्ट्स के बारे में लिखना है, ठीक है, with suitable example model of prescription. यहाँ पे मॉडल बोल दिया गया है तो यहाँ पे आपको प्रिस्क्रिप्शन बनाना ही है जो कि यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है। अगर नहीं बोला जाए तो भी आपको बनाना है, अगर 10 नंबर या फिर 7 नंबर में क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी पार्ट्स है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। पार्ट्स को आपको एक्सप्लेन करना है, जितने भी पार्ट्स है उसको आपको एक्सप्लेन करना है अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है डिफाइन द टर्म पोसोलॉजी, ठीक है। देखिए पोसोलॉजी का क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे पोसोलॉजी के बारे में अच्छे से तैयार कर लेना है। Discuss the various factor influencing posology, ठीक है। और ऐसे कौन कौन से फैक्टर है जिससे क्या होता है कि पोसोलॉजी इफेक्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों क्वेश्चन को काफ़ी अच्छे तरीके से किया गया तो आपको भी ऐसे करना है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है calculate the amount of 75 percent, sixty five percent, forty five percent and thirty five percent alcohol should be mixed to get a 55 percent alcohol using alligation method, ठीक है। तो आपको एलिगेशन मेथड लगा के आपको कैलकुलेट करना है जो भी वैल्यू दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे कि आपको फॉर्मूला में डायरेक्ट पुटअप कर लेना है, आपका सॉल्यूशन निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे discuss the proper example of effervescent, ठीक है, और इफरसेंट एंड हाइग्रोस्कोपिक पाउडर, ठीक है। तो यहाँ पे तीन जो पाउडर दिए गए हैं उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों पाउडर को एक्सप्लेन किया गया है, तो आपको भी ऐसे ही तीनों पाउडर को एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया write a short notes on gargles, mouth wash and other throat paint with an example, ठीक है, फॉर्मूला ऑफ ईच, ठीक है। तो आपको तीनों को आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है, और यहाँ पे एग्जांपल के साथ एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो आपको माउथ वॉश मिल जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे आपको थ्रोट पेंट मिल जाएगा, ठीक है, और इस तरह से आपको जो भी उसका प्रोसेस है वो आपको यहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको गार्गल मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है how many different type of suppository base. तो यहाँ पे आपको बताना है कि सपोजिटरी बेस जो होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे discuss the different method of evaluation of suspension. तो यहाँ पे आपको डिफरेंट मेथड भी बताना है जो भी इवैल्यूएशन ऑफ सस्पेंशन है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मेथड मिल जाएगा और यहाँ पे थेरेपेटिक यूज भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पूछा गया है व्हाट इज जेल, ठीक है। तो आपको यहाँ पे जेल के बारे में बताना है, ठीक है। और discuss the method for evaluation of semi solid dosage form, ठीक है। जो जेल है वो सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म है, उसके बारे में आपको जो भी evaluation of semi solid dosage form है उसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पे इवोल्यूशन ऑफ ऑइंटमेंट हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से आपको आ, मैं बताना है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से हमारा जो सेक्शन सी है वो भी कंप्लीट होता है, ठीक है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद।